Hello friends, welcome to my channel Eduphile. आज की इस वीडियो में हम लोग four vectors के बारे में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे हम लोग इसके फुल कॉन्सेप्ट को नोट्स के साथ में स्टेप बाय स्टेप समझने वाले हैं। सबसे पहले समझते हैं कि four vectors आया क्यों। तो देखिए, इससे पहले हम लोगों ने दो वीडियोस बनाया था minkowski space के बारे में। तो minkowski space बताता है कि जो हमारा रियल स्पेस जो होता है हमारे आसपास वो थ्री डायमेंशनल नहीं होता है। जैसा कि हम लोगों ने पढ़ा है कि थ्री डायमेंशनल स्पेस हमने पढ़ा है, X coordinate, Y coordinate, Z coordinate, ये पढ़ा है, लेकिन थ्री डायमेंशन नहीं होता है, बल्कि कैसा होता है, फोर डायमेंशन। मतलब हमें टाइम को भी इंक्लूड करना पड़ता है और जो टाइम होता है वो फोर्थ डायमेंशन की तरह ट्रीट करते हैं हम लोग। तो इसको हम लोग कहते थे minkowski space, जिसमें हमारे कितने डायमेंशन होते हैं, चार डायमेंशन होते हैं। तो उन चार डायमेंशन को रिप्रेजेंट करने के लिए four vectors का इंट्रोडक्शन लाया गया। तो यहाँ पे four vectors क्यों आया? फोर डायमेंशनल स्पेस के आइडिया को एक्सटेंड करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे वेक्टर एनालिसिस को फोर डायमेंशन तक ले जाएंगे। चार डायमेंशन के वेक्टर एनालिसिस में यहाँ पे समझेंगे, इसी को हम लोग फोर four vectors कह देंगे। अब देखिए, four dimensional vectors are called four vectors, जिसको हम लोग world vectors भी कहते हैं। अब world vectors क्यों कहते हैं ये अभी आपको आगे पता चलेगा, क्योंकि हमें थोड़ा सा नोटेशन में प्रॉब्लम होती है कभी-कभी। तो यहाँ पे four vectors का कॉन्सेप्ट इसलिए आया क्योंकि हम लोग special relativity में चार डायमेंशन का कॉन्सेप्ट पढ़ चुके हैं minkowski space टाइम के कॉन्सेप्ट में। अब देखिए इसको लिखते कैसे हैं, सबसे पहले आप ये जानिए। जैसे ए और बी दो world vectors हैं, तो वहां पे हम नीचे बार लगाते हैं। तो ये four vector का नोटेशन होता है कि हम नीचे यहाँ पे क्या लगाते हैं, बार। तो इसका मतलब ये four vector है। तो ए और बी यहाँ पे हमने दो four vector या फिर world vector माने हैं। अब देखिए यहाँ पे four vector को हम लोग world vector इसलिए कहते हैं क्योंकि टू के जगह पे अगर हम फोर लगा दें, यहाँ पे वर्ल्ड की जगह पे फोर लगा दें तो नोटेशन में थोड़ी गड़बड़ी हो जाएगी, तो इसीलिए world vector से भी डिनोट किया जाता है। तो अगर ए और बी दो four vectors हैं या world vector हैं तो हम उसको कैसे लिखेंगे, ए बार नीचे लगाएंगे तो इसको हम लिखते हैं ए एक्स आई कैप, आपको पता है, ए वाई जे कैप ये भी आपको पता है, ए, यहाँ पे ए जे के कैप ये भी आपको पता है, लेकिन यहाँ पे पी कैप ए पी ये कहाँ से आया, तो ये आपका फोर्थ डायमेंशन का कॉन्सेप्ट है। और यहाँ पे पी जो होता है, पी का जो डायमेंशन होता है वो होता है आई सी टी, आई सी टी, आई है आयोटा, सी है स्पीड ऑफ लाइट, टी है टाइम। तो यही हमारा फोर्थ डायमेंशन है। अब यहाँ पे पी कैप क्या है, पी कैप जो है वो पी के अलोंग यूनिट वेक्टर है, और एपी क्या है, एपी है कंपोनेंट अलोंग द पी। तो याद रखिएगा AP is component and P cap is unit vector. यहाँ पे एजेड क्या है, जेड के अलोंग कंपोनेंट है, के कैप क्या है, जेड के अलोंग डायरेक्शन है, यूनिट वेक्टर है, बस सिंपल है। और बी को आप इस तरीके से लिख सकते हैं सेम वे में। तो यहाँ पे आपको पता चला कि पी जो है आपका क्या है, पी आपका है फोर्थ डायमेंशन, जिसको हम लोग आईसीटी से रिप्रेजेंट करते हैं। क्यों आईसीटी से करते हैं, ये सब हम लोग प्रीवियस वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। अब देखिए जैसे हमारे थ्री डायमेंशनल कोऑर्डिनेट जो होते हैं ऑर्थोगोनल होते हैं, मतलब 90 90 के होते हैं आपस में, एक्स वाई जेड आपस में कैसे होते हैं, 90 डिग्री के होते हैं ना। तो ये फोर डायमेंशनल कोऑर्डिनेट जो होंगे ये भी आपस में कैसे होंगे, 90 डिग्री के होंगे, मतलब ऑर्थोगोनल होंगे। तो ऑर्थोगोनल होंगे तो क्या होगा, तो ये होगा कि जैसे मान लीजिए हमारे पास तो I cap dot I I dot I क्या होगा, वन होगा, जे डॉट जे क्या होगा, वन होगा, के डॉट के क्या होगा, वन होगा, पी डॉट पी क्या होगा, वन होगा। अगर ऑर्थोगोनल है तो ये रिलेशंस लगेंगे हमारे पास। देखिए जैसे मान लीजिए यहाँ पे हम एक्स के अलॉन्ग ले रहे हैं आई कैप, यहाँ पे भी हम एक्स के अलॉन्ग आई कैप ले रहे हैं, तो देखिए दोनों क्या हो गए, पैरेलल हो गए। पैरेलल हो गए मतलब जीरो डिग्री एंगल हो गया। आपको पता है दो वेक्टर का प्रोडक्ट क्या होता है, A dot B cos theta, पता है ना आपको, A dot B cos theta होता है। तो अगर कॉस जीरो हो गया तो यानी वन, तो यानी ए डॉट बी यहाँ पे हम लोग सिंपली वन मान लेंगे। सिंपल है यहाँ पे, यहाँ पे तो हम वेक्टर ले रहे हैं, यहाँ पे तो यूनिट वेक्टर ले रहे हैं, तो इसीलिए वन, इसीलिए यहाँ पे क्या हो जाता है वन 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 वन। और यहाँ पे देखिए I dot J zero हो जाएगा क्योंकि 90 डिग्री का एंगल है ना, और कॉस 90 कितना होता है, जीरो होता है। बस सिंपल, ये तो आप जानते ही ऑलरेडी, पढ़ चुके हैं हम लोग प्रीवियस मतलब वेक्टर क्लासेस में जानते हैं ये सब चीजें हम। अब आगे देखते हैं यहाँ पे, तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे हम लोग स्पेस और टाइम कोऑर्डिनेट को लेते हैं, तभी फोर डायमेंशन होगा। अब फोर डायमेंशन को हम लोग कॉपी या बोर्ड पे नहीं शो कर सकते हैं इजीली, तो यहाँ पे मैं दो डायमेंशन लूंगा, एक स्पेस का और एक टाइम का। टाइम का तो एक ही डायमेंशन होता है, इस तरीके से हम लोग लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे जैसे हमें मुझे रिप्रेजेंट करना है किसी चीज को, तो मैं इस तरीके से रिप्रेजेंट करूंगा एक्स कॉमा टी। लेकिन अगर ये फोर डायमेंशन में होगा तो हम लोग किस तरीके से represent, X one X two X three comma T, इस तरीके से। लेकिन यहाँ पे टी नहीं होता, एक्चुअल में क्या होता है I C T, I C T, T तो हम कहते हैं कि ये टाइम कोऑर्डिनेट, लेकिन हम लोग क्या लेते हैं आई सी टी, इसलिए क्योंकि आई सी टी एक डिस्टेंस की तरह ट्रीट होता है, क्योंकि X one X two X three एक डिस्टेंस है, तो आई सी टी भी एक डिस्टेंस की तरह ट्रीट होता है, मतलब सबको हम सेम सेम वे में लेना है ना। तो ये है स्पेस और टाइम कोऑर्डिनेट। अब हम इसको आगे डिस्कस करते हैं, तभी हमें और समझ में आएगा कॉन्सेप्ट इसका। तो देखते हैं यहाँ पे, अब देखिए लॉ ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन क्या होगा मिनकोस्की फोर डायमेंशनल स्पेस का। जैसे चार डायमेंशन स्पेस आपने लिया, एक्स वन है, एक्स टू है, एक्स थ्री है और एक्स फोर आप ले सकते हैं, या फिर इसको पी कह दीजिए सिंपल वे में। ये हमने चार डायमेंशन में कोऑर्डिनेट लिया है, तो फोर डायमेंशन में हमने कोऑर्डिनेट लिया है और उसको हम क्या करना चाहते हैं, दूसरे कोऑर्डिनेट में ट्रांसफॉर्म करना चाहते हैं। क्या करना चाहते हैं, ट्रांसफॉर्म करना चाहते हैं। जैसे ये कोऑर्डिनेट है, इसको हमने क्या कर दिया, रोटेट कर दिया इस तरीके से, यहाँ से ऐसा रोटेट कर दिया। तो अब भी ये एक्स डैश मान लीजिए और ये हमारा जो टाइम का कोऑर्डिनेट है इसको हम लोग पी डैश मान लेते हैं। तो ये क्या हो गया, कोऑर्डिनेट सिस्टम चेंज हो गया। कोऑर्डिनेट सिस्टम चेंज हो जाएगा तब हमारे कोऑर्डिनेट्स पे क्या असर होगा ये हम देखना चाहते हैं। जैसे इस कोऑर्डिनेट में हमने इसको एक्स कॉमा टी माना, अब इस कोऑर्डिनेट के हिसाब से हमें एक्स कॉमा टी नहीं, X I comma C, X dash I C T dash मानना पड़ेगा। ये बस सिंपल सी चीज है ना, कोई इसमें ज्यादा टफ नहीं है। इस कोऑर्डिनेट के हिसाब से हम इस पॉइंट को एक्स कॉमा आई सी टी से डिनोट करते हैं और इस कोऑर्डिनेट के हिसाब से हम इस पॉइंट को X dash comma I C T dash से डिनोट करेंगे। तो देखते हैं यहाँ पे क्या होगा। जैसे हमारे पास मिनकोस्की फोर डायमेंशनल स्पेस है, हमारे पास ये कोऑर्डिनेट्स हैं और इसको हम दूसरे फ्रेम ऑफ रेफरेंस में क्या करना चाहते हैं, ट्रांसफॉर्म करना चाहते हैं। जो हमारा कोऑर्डिनेट आएगा X one X two dash X three dash P dash, ये अनदर फ्रेम में।
With moving v with another frame moving with v relative to the first frame. जैसे कि मान लीजिए हमारे पास कोई फ्रेम है इस तरीके से, ये हमारे पास कोई फ्रेम है और इसके सापेक्ष मतलब इसके तुलना में क्या कर रहा है, एक फ्रेम ऐसा मूव कर रहा है। जैसे मान लीजिए यहाँ पे मैं था और एक कार थी, हम दोनों यहाँ पे खड़े थे, कार क्या हो रही है, मूव कर रही है, अभी मेरा फ्रेम यही है, कार का फ्रेम क्या हो जाएगा, उसके साथ बढ़ता जाएगा, तो ये कार का फ्रेम हो गया। इस तरीके से हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो ये दो फ्रेम है। अब दो फ्रेम है तो दोनों का कोऑर्डिनेट भी क्या होगा, अलग-अलग तरीके से ट्रीट होगा। लेकिन अगर हमें ट्रांसफॉर्म करना है इन दोनों में तो कैसे करेंगे, तो ट्रांसफॉर्म हम इस तरीके से करेंगे, हम लोग इसको सिंपली क्या कह देंगे, इस वाले को शॉर्ट में क्या कह देंगे, डैश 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 लगा हुआ तो एक्स डैश म्यू लिख देंगे। क्या लिख देंगे, एक्स डैश म्यू। यहाँ पे म्यू की वैल्यू हम वन टू थ्री फोर ऐसे रख सकते हैं, is equal to summation v, और इस वाले को हम शॉर्ट में कह देंगे एक्स न्यू ये। और ए म्यू न्यू क्या आया भैया, तो ए म्यू न्यू जो होता है वो एक मैट्रिक्स होता है। कैसा होता है, मैट्रिक्स होता है जो कि फोर क्रॉस फोर का होता है। और ये क्यों आता है, ये इसलिए आता है क्योंकि हम लोग लॉरेंट्स ट्रांसफॉर्मेशन करते हैं। यहाँ पे हम लोग काफी तेज वेलोसिटी की बात कर रहे हैं, special relativity पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पे लॉरेंट्स ट्रांसफॉर्मेशन होता है, तो इसीलिए ये मैट्रिक्स हमारा ए म्यू न्यू आता है। याद रखिएगा, old coordinate system x nu, new coordinate system x dash mu, इनमें ट्रांसफॉर्मेशन इस तरीके से होगा, मल्टीप्लिकेशन में आपका मैट्रिक्स आएगा फोर क्रॉस फोर का। ये चीज आप याद रखिएगा। अब ये कैसे आता है हम लोग नेक्स्ट वीडियो में इसको प्रूव भी करेंगे, लॉरेंट्स ट्रांसफॉर्मेशन के हेल्प से आता है, तो आप इसमें टेंशन मत लीजिए। यहाँ पे आप पता होना चाहिए क्या है ये, तो ये एक मैट्रिक्स है फोर क्रॉस फोर का। तो ये कंडीशन है एक कोऑर्डिनेट सिस्टम से दूसरे कोऑर्डिनेट सिस्टम में ट्रांसफॉर्मेशन का, इस तरीके से। अब लेकिन यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन होता है, लेकिन कुछ कांस्टेंट होता है। क्या कांस्टेंट होता है कि x one square plus x two square plus x three plus p square, मतलब इसका जो कोऑर्डिनेट है भाई, जैसे मान लीजिए डिस्टेंस आपको निकालना है इसका, तो डिस्टेंस आप कैसे निकालेंगे, x one plus x two का स्क्वायर प्लस एक्स थ्री का स्क्वायर प्लस एक्स फोर का स्क्वायर, ऐसे डॉट डॉट करके एक्स फोर मतलब पी स्क्वायर, इस तरीके से। और मतलब अगर इस वाले में डिस्टेंस निकालेंगे इस कोऑर्डिनेट में तब भी करेंगे तो क्या होगा, डिस्टेंस क्या होगा, ओरिजिन से सेम होना चाहिए। ये कांस्टेंट, ये लिमिट है, ये लिमिट है कि न्यू कोऑर्डिनेट सिस्टम में और ओल्ड कोऑर्डिनेट सिस्टम में दोनों में डिस्टेंस जो होगी ओरिजिन से वो कैसा होना चाहिए, फिक्स होना चाहिए। ये, ये बात आप याद रखिएगा। तो ये है four vector का ट्रांसफॉर्मेशन का कॉन्सेप्ट, लॉ ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन याद रखिएगा। इस तरीके से होता है, बहुत ही सिंपल है, कांस्टेंट भी हमने आपको बताया। Any set of component a mu, अब यहाँ पे तो हम लोग कोऑर्डिनेट का देख रहे थे, आप कंपोनेंट लेंगे। कंपोनेंट आपको पता है क्या होता है, देखिए यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ। जैसे मान लीजिए हमारे पास, अ, कोई वेक्टर ए है, तो हम क्या लिखेंगे, A one, A one I cap या फिर ए एक्स आई कैप आप लिख सकते हैं, A two J cap, A three K cap. तो ये A one, A two, three, A three जो है वो कंपोनेंट होते हैं। तो इसीलिए हमने कोई वेक्टर लिया तो कंपोनेंट होता है। तो यहाँ पे चार कंपोनेंट होते हैं। Any set of four component A mu मान लेते हैं, यहाँ वन टू थ्री फोर रख सकते हैं हम, which transform under Lorentz transformation like the four component x one, x two, x three, P. जैसे x one, x two, x three, P transform हुआ है हमारा लॉरेंट्स ट्रांसफॉर्मेशन के हेल्प से, वैसे हमारा ये कंपोनेंट भी ट्रांसफॉर्म होगा। तो इस तरीके के, मतलब इस तरीके के ट्रांसफॉर्मेशन को जो फॉलो करते हैं उनको हम कहते हैं क्या, four vector, याद रखिएगा।
तो बहुत ही सिंपल है। अब हमारा कंपोनेंट ए म्यू है, उसी को हमें क्या करना है, ट्रांसफॉर्म करना है। किसका है ये कंपोनेंट, ये हमारा एक वेक्टर ए का है, four vector ए का। four vector मतलब बार लगाते हैं नीचे, यहाँ पे देखिए ऊपर बार लगाते हैं थ्री, जब थ्री डायमेंशन में होता है। ट्रांसफॉर्म होगा तो कैसा आएगा, तो देखिए न्यू कोऑर्डिनेट सिस्टम जो है ए डैश, यहाँ पे डैश हम ले रहे हैं ना म्यू, और मल्टीप्लाई करना रहता है आपको मैट्रिक्स से, और ये ओल्ड है ए वी ए न्यू, तो याद रखिएगा ए न्यू म्यू, ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है तो उसको याद रखिएगा ये म्यू है ये न्यू है। बहुत ही सिंपल है, कुछ नहीं करना है। ये हमारा न्यू कोऑर्डिनेट है, ये ओल्ड है, ओल्ड कोऑर्डिनेट सिस्टम में ये कंपोनेंट है, ये न्यू कोऑर्डिनेट सिस्टम में है। आपको मल्टीप्लाई करना है ए म्यू न्यू से, बस सिंपल तरीका है। और यहाँ पे जो है वन टू थ्री फोर ऐसे वैल्यूज रखनी है। तो इस तरीके से हमें करना है। ये मैट्रिक्स एलिमेंट क्यों आता है, लॉरेंट्ज़ ट्रांसफॉर्मेशन के ही वजह से आता है। इसको हम लोग प्रूव भी करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो कंपोनेंट का ट्रांसफॉर्मेशन ये होता है, कोऑर्डिनेट का ट्रांसफॉर्मेशन ये होता है, कोई ज्यादा दिक्कत की बात नहीं है। अब हम लोग समझने वाले हैं कि जैसे हमारे पास four vector हैं तो उनका प्रोडक्ट कैसा होता है, स्केलर प्रोडक्ट, या इसको हम लोग world vector भी कहते हैं ना, तो world vector का स्केलर प्रोडक्ट कैसा होता है। तो हमारे पास दो world vector हैं ए एंड बी, इसका वर्ल्ड, इसका प्रोडक्ट करेंगे तो हम क्या होगा, A X B X plus A Y B Y plus A Z B Z plus A P B P. ये देखिए ए पी बी पी। अब देखिए हम इसको करेंगे तो I डॉट आई वन होता है तो इसीलिए ए एक्स बी एक्स हो जाएगा। जे डॉट जे कितना होता है, वन होता है तो इसलिए ए वाई बी वाई हो जाएगा। के डॉट के क्या होता है, वन होता है तो ए जेड बी जेड हो जाएगा। पी डॉट पी क्या होता है, वन होता है, यहाँ पे देख सकते हैं आप, तो ए पी बी पी हो जाएगा। इसको हम लोग एक तरीके से और लिख सकते हैं, यहाँ पे इसको हम लोग लिख सकते हैं इस वाले टर्म को। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे हम लोग क्या लिख देंगे, म्यू लेंगे समेशन में, यहाँ पे म्यू ले लेंगे, म्यू ले लेंगे, यहाँ पे वन टू थ्री फोर आप पुट कर सकते हैं तो आपको यही चीज मिलेगा, या X Y Z put, put कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे इसको हम लोग ए वन बी वन लिख सकते हैं, ए टू बी टू लिख सकते हैं, ए थ्री बी थ्री, और पी को हम ए जीरो बी जीरो लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसको हम आगे प्रोसीड करेंगे और ए जीरो बी जीरो यानी कि फोर्थ कोऑर्डिनेट जो होता है उसको हम लोग ए, ए फोर बी फोर भी लिख सकते हैं, क्योंकि फोर्थ है तो हम जीरो से भी या फिर फोर से भी डिनोट कर सकते हैं फोर्थ कोऑर्डिनेट को। कोई कोई जीरो कोऑर्डिनेट मानता है, कोई कोई फोर्थ कोऑर्डिनेट मानता है। अब यहाँ पे आपको समझना होगा, देखिए ए जीरो को आप ए फोर लिखेंगे लेकिन उसका एक रिलेशन है, ए जीरो बराबर आई ए फोर होता है या फिर बी जीरो बराबर आई बी फोर होता है। इसको आप रखेंगे तभी आपका सही रिलेशन आएगा। तो ए जीरो बी जीरो की जगह पे आप क्या रखेंगे, आई ए फोर, और बी जीरो की जगह पे आई बी फोर। तो आई और आई का मल्टीप्लाई हो जाएगा आई स्क्वायर, यानी माइनस यहाँ पे आ जाएगा, तो इसीलिए ए फोर और बी फोर आ जाएगा। क्लियर है? अब देखिए इसको, इस वाले टर्म को, इतने टर्म को हम लोग लिख देते हैं A dot B, three dimension में हमने पढ़ा है, और इसको हम लिखेंगे minus A four B four. तो ये हम लिख सकते हैं दो स्केलर, मतलब दो वेक्टर का, दो world vector का स्केलर प्रोडक्ट इस तरीके से हम लोग करते हैं। आगे देखते हैं इसको और किस तरीके से लिखते हैं, फिर एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट को प्रूफ करेंगे। देखिए where A mu, A mu क्या है, A one A two A three A zero हमें पता है, और A one A two A three I A four, जो कि मैंने आपको बताया था कि आई ए फोर हम लिखेंगे।
तो सिंपल है, यहाँ पे बी म्यू भी आप लिख सकते हैं, हमने नहीं लिखा है, बहुत ही अंडरस्टूड है यहाँ पे। अब देखिए scalar product of two world vector is invariant, ये प्रूफ करने के लिए आपके एग्जाम में आ सकता है शॉर्ट में कि दो स्केलर प्रोडक्ट मतलब दो world vector का स्केलर प्रोडक्ट कैसा होता है, इनवेरिएंट होता है। मतलब स्केलर प्रोडक्ट आप किसी भी फ्रेम ऑफ रेफरेंस में करेंगे वो चेंज नहीं होगा। तो देखते हैं कैसे आता है। देखिए हमने लिया है कि कोई फ्रेम ऑफ रेफरेंस डैश में लिया है, मतलब डैश यहाँ पे ले रहे हैं, तो A mu dash B mu dash ये किसके बराबर होगा, ए लैम्डा बी लैम्डा के। और अगर हम कोई और फ्रेम लेते हैं तब भी यही चीज आएगा, यानी कांस्टेंट वैल्यू ही आने वाली है। ये इनवेरिएंट का मतलब ये है कि चेंज नहीं होगा। तो चलिए प्रूफ कर देते हैं कि भाई हमारा जो A mu dash B mu dash है वो सही में ए लैम्डा बी लैम्डा के इक्वल है। तो करते हैं इसको। अब देखिए यहाँ पे summation mu A mu dash B mu dash, इसको हम लोग, ये क्या है, स्केलर प्रोडक्ट ही तो है दोनों का, इसको हम लोग कैसे लिखेंगे यहाँ पे। तो देखिए ए म्यू डैश का हम लोग लिखेंगे ट्रांसफॉर्मेशन लॉ क्या होता है, A mu lambda A lambda. Transformation law मैंने आपको पहले ही यहाँ पे बताया है। देखिए ए, ये देखिए ए म्यू डैश का क्या हो जाएगा, यहाँ पे ए म्यू लैम्डा हमने ले लिया है और ए लैम्डा ले लिया। इंडेक्स से कोई फर्क नहीं पड़ता, आप कुछ भी यहाँ पे ले सकते हैं इंडेक्स। यहाँ पे न्यू के यहाँ पे मैंने लैम्डा ले लिया और बी म्यू डैश के यहाँ पे हम लोग क्या ले लेंगे, ट्रांसफॉर्मेशन। बी म्यू डैश के यहाँ पे हम लोग लेंगे ए म्यू न्यू और बी यहाँ पे न्यू, इस तरीके से ले लेंगे। तो ये ट्रांसफॉर्मेशन लॉ आपको पता है, यहाँ पे हम लोग लगाएंगे समेशन में म्यू लैम्डा और न्यू, ये हम समेशन में लगाएंगे। आगे सॉल्व करते हैं, यहाँ पे समेशन में लैम्डा लेंगे, समेशन में न्यू लेंगे। अब देखिए इसको हम लोग क्या करेंगे, समेशन में ए म्यू लैम्डा और A nu lambda, A mu lambda, A mu lambda और यहाँ पे ए म्यू न्यू, इसको हम लोग लिखेंगे इस तरीके से समेशन में अंदर, और इसको हम लोग ऐसे उतार देंगे। अब देखिए आगे क्या होगा, तो आगे ये होगा कि जैसे मान लीजिए ए म्यू लैम्डा और ए न्यू न्यू, इसको हम क्या लिख सकते हैं, ये आपको हमने टेंसर में पढ़ाया था कि जब हम इसका इस तरीके से करते हैं और दो इंडेक्स सेम होते हैं तो हम इसको लिख सकते हैं क्रॉनिकल डेल्टा यहाँ पे लैम्डा न्यू, इस तरीके से लिखते हैं क्योंकि दोनों इंडेक्स सेम है तो क्रॉनिकल डेल्टा के रूप में लिख सकते हैं। व्हाट इज क्रॉनिकल डेल्टा, जब यहाँ पे दोनों की वैल्यूज अगर सेम होंगी, अगर lambda is equal to nu होगा तो हमारा क्रॉनिकल डेल्टा की वैल्यू कितनी होगी, वन होगी। अगर lambda does not equal to nu होगा तो क्रॉनिकल डेल्टा की वैल्यू जीरो होगी। ये सब हम लोग टेंसर में पढ़ चुके हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। तो इन दोनों को हम लोग क्रॉनिकल डेल्टा लैम्डा न्यू लिख देंगे, देख सकते हैं आप, lambda nu A lambda B nu उतार दिया। अब देखिए क्रॉनिकल डेल्टा हमारा वन के इक्वल होगा जब lambda is equal to nu मानेंगे, तो यहाँ पे lambda is equal to nu आपको करेंगे तो आप लैम्डा ही बचेगा केवल, और यहाँ पे देखिए यहाँ पे भी लैम्डा आ जाएगा और ये तो वन हो गया। तो ये हमारा प्रूफ हो गया कि स्केलर प्रोडक्ट जो होता है टू world vector का वो कैसा होता है, इनवेरिएंट होता है। अभी देखिए क्या है, four vector में भी बहुत सारे कॉन्सेप्ट बाकी हैं, यानी four vect-, four velocity vector, four momentum vector, काफी सारी चीजें, और इसका लॉरेंट्ज ट्रांसफॉर्मेशन कैसे होता है। तो इस वीडियो में इतना रखते हैं, आगे की वीडियोस में हम लोग और इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.